अंदर की नमस्कारं, ब्रिज्ज कोर्स वीडियो की स्वागतं, लेवल 4 for 9th and 10th class, समक्रिशिक्षा सिद्धिपेट द्वार निर्वहिंच बड़त्तुन, इवीडियो गन्तम सम्मन्नी इंचिनर प्वांटिदी, ना पेरु वी अजै कुमार रेड़ी, जेट्पी एच्चेस, कुगुनुर्पल्ली, SA Mathematics, मंडल कोंड़ पाका, इरोजु टापिक, LCM, HCCF, यूकली डिविजन लेम्मा निर्वच्चनमु, दानि द्वार HCF कनुक्कोडम, मरियु, फण्डमेंटल थीरमा फर्थमेटिक, निर्वचनाननी इनेरिच्च्कोडमु, इन्तोक मुंदु वीडियोलो, मनमु, प्राइम फ्रेक्टरेशन द्वार, LCM मरियु, HCCF, एविदंगा चयालो नेरिच्च्कुन्नामु, प्रदान कारणांकल लब्दवन द्वार, LCM मरियु, HCF नु कनुक्कुने विदानाननी, मनम इन्तोक मुंदु नेरिच्कुन्नाम इकडा मनम इरोजु, division method द्वार, LCM नु एविदंगा, find out चयालो नेरिच्कुन्कुन्नामु, बागाहार पद्दति द्वार, कासागनु कनु कनुक्कुने विदानु, find LCM of 22, 40, 64 in division method, 22, 40, 64 should be divided by all prime numbers, as these are even numbers, let us take first even number 2, 22, now divide 22 by 2, we get the coefficient 11, and divide 40, we get the coefficient 20, and 64, we get the coefficient 32, now again we have to take the prime number 2 here, if it divides the number, then we should write the coefficient, if it is not, if it not divides the number, then we should write the number as it is, इकड़ुन्न नेंबरलु 10, 20, 32, 33, वीटिलो, 10 कोंड़ु उरेंडु डिवाइट चेयादु काबट्टि, 10 कोंड़ुन अधे विदांगा रास्तु, मिगता वाटिन एन्दुचे बागारम चेगा वच्चिन बागफालानी कड़र आस्कोवाली, इन्दिस मैनर, वी हाव तु डिवाइट चेश्टे, मदटि रेंडु नेंबरलु डिवाइट कावु काबट्टि, अधे विदांगा रास्कोवनी, चिवरगा वन्न 8 नू 4 गा रास्कोनां, अन्नी प्रदान संकेल उच्चे वरकु इए 10 ने कोनसागी नचाली, इपडु इए प्रदान संकेल अन्नीटी ओक्का लब्दमे, मनकु इए 3 संकेले ओक्का कासाक आओँ तुंदी, दा प्रोड़क्ट अफ आल दीस, एंड प्राइमनेम्बर्स आर, LCM of this 22, 40 and 64 Multiply carefully all these numbers 2 should be multiplied 5 times and 11 and 5 and 2 Hence the final product is 3520 This is division method to find LCM बागारपद्धित लो इविदंगा मनम कासागनु कनुक्कून्टाम इप्पुड मनम division method लो HCF नू एविदंगा कनुक्कोल चुद्दा इविदंगा मनम आरोतरगत लो नेच्चकोनी उन्नाम मल्ली एकसारी दीननी नेच्चकोनी 40 मरियू 64 नी HCF कनुक्कूने 10 चुद्दाम इविद्ध सैंक्यनू चिन्न सैंक्य चेता बागारम चेसकून्टू गासाबानू कनुक्कून्टाम अर्विन आलाउनू 40 तो नी दिवद चेस्चकोनू 40 divides the 64, 64 should be divided by 40 here 40 once 40 and now we should subtract 64 and 40 64 minus 40 we get 24 now this reminder becomes divisor and the divisor of first divisor 40 becomes dividend and it is the second step of division method to find the HCF of 60 and 44 this 40 becomes dividend now 40 मदी इपड़ु वीबाजकम होथुँदी मल इपड़ु अधी सेम पाई विदंगाने इकड़ुन अट्वण्टी इडिविडेंड नू इकड़ रासकोंटाँ आग विदंगा 24 नू मनम इकड़ रासकोंटी दाननी 16 चेता डिवाइड चेस्ताँ इविदंगा मनकु शेशं सुन्ना अउच्चे वरकु until we get the remainder 0 we should continue this process 16 once is 16 hence now subtract 24 minus 16 and we get here 8 here so now again the dividend 16 becomes divisor 16 becomes dividend now 16 is divisible by 8 here so it divides by 8 exactly 8 2s are 16 hence the remainder is 0 then HCF is equal to the last non-zero reminder here the reminder is 0 previously the reminder is 8 this is HCF for this division method मनकु division method लो चिवर का मीगिलनेट वण्टी विबाजयम यदा विबाजयकम इकड़ चिवर का मीगिलनेट वण्टी डिवाइजर नू मनम HCF गा थीशकुन्टाँ so इदी बागार पद्धती इविधांगा मनम HCF नू find out चेस्थाम इप्ड़ मनमोका activity चुद्धाम division lemma activity इकड़ मनम रेंडु paper ribbons तीशकुन्टुन्टुन्टुन्टुन्टुन्टुन्टुन्टुन्टुन्टुन्टुन् वाड़ी एक का पडवुल्वू Mनम 10 संटीमेटरलू मर्यू 6 संटीमेटरलू 以前 10 संटीमेटरल पडवून्ने 200 दिन्धि 6 संटीमेटरलं दिन्तों कोलुस्त्तु उन्नाम 9 सारंु 2 दिन्तों दिन्नी कोलोब्वतलों मम् स्चूध्ов 6 cm उन्ना दानी दिन्बाई उँचगा मनक्को 6 cm ले मीगलिप्पोगा इनका 4 cm मीगुरत्वुंदी आ 4 cm लेनु इकड़ मनम इटवाइपु थीश कुम्टुनम 6 cm लेनु इटवाइपु थीश कुम्टुनम now we should write the two centimeters part here and four centimeters part here now here this is two centimeters and this is four centimeters this four centimeters should be divided by this two centimeters now two divides the four exactly two times this entire process should be written in the form of equations hence the hcf of 10 and 6 is 2 here the last non-reminder non-zero reminder is the hcf now let us take one more example to understand clearly i am taking here two strips of lengths 90 centimeters and 27 centimeters okay now 27 centimeters should find the measures of 90 centimeters so like this it divides it measures three times and reminder 9 will be left here so 90 is equal to we should write 27 into three times and plus 9 here now again we should take 27 and 9 as it is now 27 should be divided by 9 here so 27 is divisible by 9 this is this 9 equal to what we have 9 1 which will is mark it इविधंगा चेड़ंवाल्ल 27 नाइन चेता करक्ट्टगा 3 सारलू division कावाड़ं मनम इकड़ गमन इस्थुनों दिन्नी समीकरन रूपमलो रास्ते 27 इस इकोल्टू 9 इन्टू 3 प्लेस 0 वोत्तुनी लास्ट रिमाइंडर एन्टेंटे 0 दीन कन्न मुंदू रिमाइंडर एन्टेंटे 9 सो 9 अने थी 27 की 90 की हेच्चिसेफ आउथुनी हैंसे हेच्चिसेफ आफ 9 इन 20, 90 इन 27 इस इकोल्टू 9